आज हम डिस्कस करने वाले हैं कोइटस किनी की poem the rain on the roof. Quietus Keeney की ये जो पोएम है ये उन्होंने लिखी थी अपने कॉलेज में एक रात जब वो सो नहीं पा रहे थे, उनको नींद नहीं आ रही थी, बारिश हो रही थी, तो अचानक से क्यों उनके मन में आइडिया आया कि क्यों ना इसके ऊपर एक पोएम लिख दी जाए। तो उन्होंने ये पोएम लिखी the rain on the roof, जिसमें उन्होंने अपनी जो मेमोरीज़ हैं बचपन की उन्हें शामिल किया है। When the humid shadows hover over all the starry spheres and the melancholy darkness gently weeps in rainy tears. Rain का जो प्रोसेस है बहुत ही ब्यूटीफुली पोइट ने यहाँ पे डिस्क्राइब किया है। पोइट कह रहे हैं कि जब ह्यूमिड, ह्यूमिड का मीन है मॉइस्चर वाले, जो फुल ऑफ वाटर हैं, शेडोज़, शेडोज़ का मीन क्या है? शेडोज़ का मीन है यहाँ पे क्लाउड्स, ठीक है। Hover, hover means move around something, मतलब ये जो मॉइस्चर से भरे हुए, वाटर से भरे हुए, शेडोज़ का मीन्स ये जो ब्लैक कलर के बादल हैं वो मंडरा रहे हैं, वो वॉक कर रहे हैं over all the starry spheres. ये जो स्टारी मीन्स तारों से भरा हुआ, स्टार से भरा हुआ जो ये आसमान है, स्काई है, इसमें ये जो काले बादल हैं ये होवर कर रहे हैं, ठीक है, मतलब घूम रहे हैं। And the melancholy darkness, melancholy का मीन होता है बहुत ज़्यादा दुखी होना, सैड। ये जो दुखी, डार्कनेस मीन्स ये जो दुखी रात है या ये जो दुखी अंधेरा है, gently weeps in rainy tears, ठीक है। और ये जो रात है ये कैसी है, बहुत दुखी है। तो इस सब, इन सब की वजह से ये जो आसमान है ये क्या कर रहा है, जेंटली वीप्स, ये रो रहा है इन रेनी टीयर्स। और जब वो रो रहा है तो आसमान से ये बारिश की बूंदें गिरी, मीन्स ये जो बारिश की बूंदें हैं ये इनको कंपेयर किया है पोइट ने टीयर्स के साथ में, आंसुओं के साथ में। पोइट का कहना है कि ये जो मेलंकली डार्कनेस है, ये जो दुखी रात है, इसकी वजह से ये जो आसमान है ये ऊपर से क्या कर रहा है, रो रहा है, अपने आंसू गिरा रहा है, और जो कि हमें रेन के रूप में मिल रही है। What a bliss to press the pillow, और कितना ज़्यादा ब्लिसफुल है, मीन्स आनंददायक है, कितना जॉयफुल है कि जब बारिश की बूंदें ऐसे गिर रही हों और अपने पिलो पर आराम से कंफर्टेबली लेटा जाए, कंफर्टेबली आप अपने पिलो पर लेटे हुए हैं। Of a cottage chamber bed, poet कह रहे हैं कि वो अपने बेडरूम में बहुत ही आराम से लेटे हुए हैं। And lie listening to the patter of the soft rain overhead, और वो लेट कर क्या सुन रहे हैं, पैटर होता है रेन ड्रॉप जब गिरती हैं तो उनके गिरने की जो आवाज़ होती है उसे बोलते हैं पैटर। तो बारिश के गिरने की ये जो आवाज़ है उसे पोइट अपने बेडरूम में लेट कर बहुत ही ध्यान से ब्लिसफुली सुन रहे हैं।
Of the soft rain overhead means उन, वो उनकी जो छत है, ठीक है, वहाँ से उनको अपने सर के ऊपर से वो जो आवाज़ है वो सुनाई दे रही है। InShot पोइट जो है वो रेन को अपने बिस्तर पर लेट कर बहुत ही एंजॉय कर रहे हैं, क्योंकि रेन का जो साउंड है that is a source of joy for him. Every tinkle on the shingles has an echo in the heart and a thousand dreamy fancies into busy being start. अब पोइट आगे कहते हैं कि जब बारिश की बूंदें, टिंकल मीन एकदम से गिरती हैं, तो टिंकल का मीन है यहाँ पे एक सॉफ्ट म्यूजिकल साउंड के जैसा साउंड क्रिएट होता है। किस पर गिर रही हैं ये बारिश की बूंदें? सिंगल्स पर गिर रही हैं। पोइट की जो छत है वो ये जो सिंगल्स हैं, ये जो आप देख रहे हैं, इन टाइल से बनी हुई हैं। ये उन घरों की छतें होती हैं जो झोपड़ी नुमा घर होते हैं, ठीक है, तो उनमें इस तरीके के रेक्टेंगुलर वुडन टाइल्स लगाए जाते हैं जो आपने अक्सर हिल स्टेशंस में देखे होंगे या फिर यूरोपियन कंट्रीज़ में जितने भी घर बनते हैं वो ऐसे ही टाइल्स से उनकी छत बनी हुई होती है, ठीक है। तो पोइट कह रहे हैं कि उनके घर की जो छत है इसमें जो सिंगल्स लगे हुए हैं, जो टाइल्स लगे हुए हैं, इन पर जब बारिश की बूंद गिरती है तो वो एक तरीके का टिंकल मीन्स म्यूज़िकल साउंड जो है वो क्रिएट करती है। Has an echo in the heart, और वो जो म्यूज़िकल साउंड है वो मुझे ऐसा लगता है, वो पोइट को ऐसा लग रहा है जैसे कि उसका इको साउंड उनके हार्ट में फील हो रहा है, मीन्स वो रिपीट हो रहा है उनके हार्ट में। And a thousand dreamy fancies, तो जैसे ही वो इको साउंड उनके हार्ट में रिपीट होता है तो ये क्लिक कर देता है। क्या क्लिक कर देता है? थाउजेंड्स ड्रीमी फैंसीज, बहुत सारे ड्रीम्स, बहुत सारी मेमोरीज, बहुत सारी फैंटेसीज उनके माइंड में into busy being start means उनके माइंड में आना स्टार्ट हो जाती हैं। And a thousand recollections weave their air threads into woof as I listen to the patter of the rain upon the roof. Memories आना स्टार्ट हो जाती हैं, ड्रीम्स आना स्टार्ट हो जाते हैं, वो फैंटेसीज आना स्टार्ट हो जाती हैं, और साथ ही थाउजेंड रिकलेक्शंस मीन्स उनकी जो पुरानी मेमोरीज है, जो उनकी पुरानी यादें हैं, वो वापस से रिकलेक्ट होना स्टार्ट हो जाती हैं। और ये सारी मेमोरीज आपस में क्या कर रही हैं? वीव देयर एयर थ्रेड, ये सारी मेमोरीज आ रही है, जा रही है, और वो ऐसा लग रहा है मान लो जिस तरीके से एक एक धागे से क्या होता है, बुनकर एक कोई भी कपड़े का पीस बना लिया जाता है, एक एक धागे से बुनकर, ऐसे ही ये जो मेमोरीज़ हैं, ये मेमोरीज़ का जो धागा है ये आपस में जुड़ते जा रहे हैं और कलेक्ट होते जा रहे हैं और फिर वो सिचुएशन जो है डिफरेंट डिफरेंट वो पोइट यहाँ पे अभी हमें आगे एक्सप्लेन करेंगे, वो उनके माइंड में उनका एक पैटर्न बनता हुआ नज़र आ रहा है। बूफ का मीन यहाँ पे होता है कि जो कपड़ा बनाने का जो टूल होता है, जिसे हथकरघा बोलते हैं, ठीक है ना, उसमें क्या होता है अलग अलग कलर्स के धागे लगे होते हैं और उनको चलाकर एक एक करके वो धागे फिर आपस में अटैच होते जाते हैं और एक ब्यूटीफुल कोई भी क्लॉथ बन जाता है। तो ऐसे ही ये जो मेमोरीज़ हैं ये एक एक करके जुड़ती जा रही हैं और फिर पोइट अपनी कुछ जो पुरानी यादें हैं उनके बारे में सोच रहे हैं और वो जो सिचुएशन है, वो जो सीन्स हैं वो उनको याद आ रहे हैं। क्या कब लेकिन ये सब हो क्यों रहा है? As I listen to the patter, जैसे ही वो सुनते हैं रेन के गिरने का ये जो साउंड है पैटर, उसे सुनते हैं। Of the rain upon the roof, और ये बारिश कहाँ गिर रही है? उनकी छत पर गिर रही है। जैसे ही पोइट छत पर रेन के गिरने का ये जो पैटर साउंड सुनते हैं अपने घर की छत पर, तो उसकी जो म्यूज़िकल ध्वनि है, जो म्यूज़िकल साउंड है, वो उनके हार्ट में एक इको क्रिएट करता है और उस इको की वजह से वो फैंटेसीज में, ड्रीम्स में खो जाते हैं और उनको अपनी पुरानी कुछ यादें याद आने लगती हैं और वो पुरानी एक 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 याद जुड़कर उनको वो सारे जो सीन्स हैं, वो जो सिचुएशन थी, वो जो दिन थे, उनकी याद दिलाती है।
Now in memory comes my mother. अब पोइट को किसकी याद आती है? सबसे पहली जो मेमोरी है उनके माइंड में आती है उनकी मदर की। As she used in years agone, काफ़ी सालों पहले, एज she used, जब मतलब काफ़ी सालों पहले वो पोइट के साथ रहा करती थी, लेकिन अब वो उनके साथ नहीं रहती। Used to live with the poet, ठीक है, ईयर्स अगो, लेकिन अब वो उनके साथ नहीं रहती क्योंकि उनकी माँ की डेथ हो चुकी है। तो पोइट याद कर रहे हैं अपनी मदर से जो रिलेटेड उनकी मेमोरीज़ हैं उन्हें याद कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि काफ़ी सालों पहले मेरी माँ मेरे साथ रहा करती थी जो कि अब नहीं है, तो उनकी मेमोरी जो है वो इस रेन के साथ जुड़ी हुई है, क्योंकि to regard the darling dreamers, क्योंकि उनकी माँ क्या करती थी, डार्लिंग ड्रीमर्स का मीन है यहाँ पे ये छोटा बच्चा, मीन्स ये जो पोइट हैं, कि मेरी माँ मेरा इतना अच्छे से रिगार्ड मीन ख्याल रखती थी, इतना अच्छे से मेरा ख्याल रखती थी। As she left them till the dawn, कि जब भी बारिश होती थी, है ना, तो, तो जब भी बारिश होती थी तो और मैं सो जाता था बारिश में, तो मेरी माँ मुझे शाम तक, डॉन का मीन्स होता है जब थोड़ा सा अंधेरा हो जाता है, तो मेरी मदर मुझे शाम तक सोने देती थी ताकि मैं अच्छे सपने देख सकूँ, या मेरी नींद को मदर डिस्टर्ब नहीं करती थी। वो इतना ख्याल रखती थी कि वो मुझे उठाती नहीं थी नींद से।
Oh I feel her fond look on me. इस बारिश की ये जो बूंदें हैं इनकी आवाज़ सुनकर मुझे वो सारी पुरानी बातें याद आ रही हैं और मुझे ऐसा फील हो रहा है, पोइट को ऐसा फील हो रहा है, her fond look on me, जैसे कि वो मेरी माँ जो है वो मुझे प्यार से देख रही हो, मैं उनका जो फॉन्ड लुक है, उनका जो लवली जो उनका फेस है और जिस तरीके से वो प्यार से अपने बच्चे को देखती थी, उस पोइट को देखती थी, वो उसे फील कर पा रहे हैं। As I list to this refrain, list का मीन है यहाँ पे लिसन, जैसे ही मैं सुनता हूँ दिस रेफरेन, रेफरेन का मीन है repeated sound of rain, rain का ये जो रिपीटेड साउंड मैं सुनता हूँ तो उस साउंड को सुनकर मुझे अपनी मदर से जुड़ी हुई जो मेमोरी है वो मेरे माइंड में आ जाती है और मुझे उनका जो फॉन्ड लुक है, जो उनका मेरे को प्यार से देखना है, वो भी मुझे याद आ जाता है। Which is played upon the shingles by the patter of the rain. और ये जो साउंड है, ये जो रिपीटेड साउंड है, ये क्यों हो रहा है? क्योंकि बारिश की जो बूंदें हैं जो सिंगल्स पर पड़ती हैं, टाइल्स पर पड़ती हैं उसकी छत के, तो उनके गिरने की वजह से जो साउंड उत्पन्न होता है वो याद दिला देता है पोइट को उनकी मदर की।
Then my little seraph sister with the wings and waving hair. अपनी मदर की मेमोरी के बाद पोइट के माइंड में मेमोरी आती है उनके छोटे भाई और बहन की। वो सोचते हैं अपनी सिस्टर के बारे में कि उनकी जो छोटी एंजल के जैसी ये जो सेरफ सिस्टर है, मीन्स एंजल के जैसी जो छोटी बहन है, वो उसे देखते हैं विद द विंग्स के उसके क्या हैं, विंग्स भी हैं और वेविंग हेयर, और उसके घुंघराले वेवी हेयर्स हैं, मीन्स घुंघराले बाल हैं। वो देखते हैं कि उनकी छोटी सिस्टर है जिसके विंग्स हैं, उसके हेयर कर्ली हैं, वेवी हैं, एंड हर स्टार आइड, और उसकी जो आँखें हैं वो कैसी हैं, चमकीली हैं। और साथ ही वो चेरब ब्रदर, चेरब ब्रदर का मीन है यहाँ पे, चेरब भी किसी एक ऐसे बच्चे को बोलते हैं जिसके विंग्स होते हैं, ठीक है, उसे बोलते हैं। तो पोइट कह रहे हैं कि अपने ब्रदर को भी वो इसी फॉर्म में देखते हैं, मतलब एज अ एंजल देखते हैं वो अपने भाई और बहन को। अ सेरन एंजेलिक पेयर, बहुत ही एक प्यारा सा एंजेलिक पेयर अपने भाई बहन का वो अपने सपने में देखते हैं। Glide around my wakeful pillow, और ये जो पेयर है वो क्या कर रहा है, उनके पिलो के पास पे घूम रहा है। विद their praise और माइल्ड रिप्रूफ, और वो लोग क्या कर रहे हैं, कभी तो उसकी तारीफ़ करते हैं, कभी रिप्रूफ का मीन्स होता है किसी को प्यार में डांटना, झिड़कना, ठीक है, और कभी वो झिड़क रहे हैं। As I listen to the murmur of the soft rain on the roof, और ये सारी मेमोरीज उनके माइंड में कब आती हैं, जब वो मरमर साउंड सुन रहे हैं किसका? सॉफ्ट रेन का अपनी रूफ के ऊपर। तो सबसे पहले उनके माइंड में किसकी मेमोरी आई? उनकी मदर की मेमोरी आई। उसके बाद में उन्होंने अपने जो छोटे भाई बहन थे उनकी मेमोरी आई, जिनको कि उन्होंने एक एंजेलिक फॉर्म में देखा, एक एंजल के रूप में देखा है कि वो उनके पिलो के आसपास घूम रहे हैं और कभी तो उनको प्रेज कर रहे हैं, कभी उनको you know प्यार में झिड़क रहे हैं, डांट लगा रहे हैं आपस में। तो ये उनकी हो गई सेकंड मेमोरी जो उन्होंने देखी। And another comes to thrill me. Poet आगे बोलते हैं अपनी मदर और सिबलिंग्स की मेमोरीज के अलावा जब भी वो रेन का साउंड सुनते हैं तो एक मेमोरी और है। एंड अनदर कम्स, एक और मेमोरी है जो आती है टू थ्रिल हिम, जो कि उनको डिस्टर्ब कर देती है। With her eyes delicious blue and I mind not musing on her. Poet यहाँ पे अपने एक इंटरेस्ट की बात कर रहे हैं, एक जो गर्ल थी जिसमें कि वो इंटरेस्टेड थे, उसकी आईज़ पोइट को बहुत ज़्यादा पसंद थी, उसकी नीले रंग की आंखें थीं। With her eyes delicious blue and I mind not musing on her. और पोइट हमेशा उसके बारे में ही सोचते रहते थे, उसके बारे में ही हमेशा उनका ध्यान रहता था, ठीक है। लेकिन जो वो लड़की थी वो उनसे लव नहीं करती थी, तो पोइट ने कभी इस बात को माइंड नहीं किया। That her heart was all untrue, कि उसके हार्ट में उनके लिए कुछ भी फीलिंग नहीं है, कुछ भी लव नहीं है। I remember but to love her, लेकिन उन्हें याद है कि पोइट उस लड़की से बहुत ज़्यादा लव करते थे, भले ही वो उनसे लव नहीं करती थी। With a passion kin to pain, means उसके लिए उनके मन में जो फीलिंग्स हैं वो मिक्स्ड हैं, लव वाली फीलिंग्स हैं और लव के साथ में उनको वो पेन भी फील होता था, क्योंकि वो उसे अपना किन मीन्स अपना जो है एक तरीके से बहुत ही करीबी लव्ड वन समझते थे, लेकिन वो जो लड़की थी वो उनको लव नहीं करती थी। तो पोइट को इस वजह से लव के साथ में पेन भी फील होता था। And my heart's quick pulses quiver to the patter of the rain, और जब वो मेमोरी उनके माइंड में आती है तो पोइट का जो हार्ट है वो क्विक पल्सेस मतलब उनकी जो धड़कनें हैं वो क्विक तेज़ हो जाती हैं। क्विवर वो अपने हार्ट में बहुत ही नर्वस फील करते हैं और उनका जो हार्ट है वो रेन के जो पैटर साउंड है मीन्स जो तेज़ी से जो रेन गिर रही है उसकी तरह ही तेज़ी से धड़कने लगता है जब वो उस मेमोरी को याद करते हैं। Art hath naught of tone और कैडेंस। यहाँ पे पोइट ये टोन और कैडेंस का मीन है जो म्यूज़िक जो सॉन्ग्स होते हैं उनकी बात कर रहे हैं। तो पोइट कहते हैं कि जो भी आर्टिस्टिक लोग होते हैं, जो भी सॉन्ग्स बनाते हैं, म्यूज़िक बनाते हैं, वो कुछ भी नहीं है। नॉट का मीन होता है नथिंग, they are nothing.
That can work with such a spell. यहाँ पे वो कह रहे हैं कि उनमें से कोई भी म्यूज़िक का नोट इतना अच्छा नहीं है, उसमें इतना जादू नहीं है जो कि रेन का जो म्यूज़िक है उसको कॉम्पीट कर सके। तो यहाँ पे पोइट एक तरीके से जो रेन का म्यूज़िक है या जो रेन की आवाज़ है उसको जो मैन मेड म्यूज़िक होता है उससे कंपेयर कर रहे हैं और कह रहे हैं कि कितने सारे सॉन्ग्स हैं, कितनी सारी म्यूज़िक हैं, लेकिन कोई भी म्यूज़िक उस लेवल का अच्छा नहीं है, उस लेवल का उसमें वो स्पेल नहीं है, उस लेवल का वो उतना अट्रैक्टिव नहीं है। In the soul's mysterious fountains. और हमारी जो सोल है, हमारी जो आत्मा होती है, ठीक है, हमारा जो मिस्टीरियस फाउंटेन है वो क्या है कि जब हम दुखी होते हैं, whence the tears of rupture well, तो क्या होता है कि हमारा जब हमारा मन दुखी होता है तो हमारे आंसू निकल आते हैं, मतलब हमारा जो दुख है वो रप्चर मतलब ब्रेक हो जाता है, किसमें, आंसुओं में ब्रेक हो जाता है, ठीक है। As that melody of nature, लेकिन ये जो नेचर है, इसकी जो मेलोडी है, इसकी जो धुन है, वो इतनी मधुर है, इतनी मधुर है, that subdued, जो दबा देती है, सबड्यूइंग स्ट्रेन, वो आसपास के जितने भी साउंड्स हैं, चाहे वो हमारे आंसुओं का साउंड हो, चाहे वो किसी मैन मेड म्यूज़िक का साउंड हो, वो किसी भी चीज़ का साउंड हो, रेन की जो आवाज़ है, रेन की का जो साउंड है, वो आजू बाजू के हर तरीके के साउंड को दबा देता है, which is played upon the shingles by the patter of the rain. Poet कह रहे हैं कि रेन का साउंड इतना पावरफुल और इतना अट्रैक्टिव है, इतना सूदिंग है, जो कि उसके छत के ऊपर पड़ रहा है, ठीक है। तो ये जो साउंड है ये किसी भी प्रकार के साउंड को दबा देता है। तो I hope ये पोएम आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।